Bollywood में एक एक्ट्रेस हुआ करती थी Amrita Rao. वही Amrita Rao जिनके बारे में ये कहा गया कि उन्होंने शाहिद और करीना का ब्रेकअप करा दिया। जी हाँ, Amrita Rao और shahid kapoor की जोड़ी कभी बहुत हिट थी। इन दोनों ने इश्क विश्क जैसी फिल्म में काम किया और जब उसके बाद दो साल बाद फिल्म विवाह आई तब इस जोड़ी की बहुत धूम मच गई और ऐसी धूम मची कि Kareena Kapoor को जो है Amrita Rao से जलन हो गई, क्योंकि उनकी जोड़ी शाहिद के साथ हिट नहीं थी, बल्कि Amrita Rao जो है शाहिद के साथ पर्दे पर ज़्यादा पसंद की जाने लगी थी। जब ये फिल्म आई थी तब Amrita Rao को विदेशों से जो है शादी के ऑफर आते थे। उनके जो तमाम विदेशों में बसे हुए एनआरआई फैंस थे वो उनको अपने घर की, गाड़ियों की और अपने परिवार की तस्वीरें भेजते थे कि क्या वो उनसे शादी करेंगी। यही नहीं, जो Amrita Rao के पति हैं आरजे अनमोल, उन्होंने भी ये फिल्म जो है दिल्ली के एक सिनेमा घर में देखी थी जब ये फिल्म रिलीज़ हुई थी। तब वो अपनी माँ के साथ इस फिल्म को देखने सिनेमा घर गए थे और तब उनकी माँ ने Amrita Rao को जब इस फिल्म में देखा, विवाह फिल्म में, तो उन्होंने कहा था बेटे तू ऐसी ही बहू लेके आना। तो जब ये इस फिल्म के अभी हाल में ही इस फिल्म से जुड़ा एक पोस्ट जो है आरजे अनमोल ने शेयर किया था, उन्होंने कहा कि लगता है मेरी माँ के मुंह पे उस समय सरस्वती बैठी थी और उस समय मैं Amrita Rao को जानता भी नहीं था, मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मेरी Amrita Rao से शादी हो जाएगी। क्योंकि इस फिल्म को जब वो देख रहे थे अपनी माँ के साथ तब उनकी माँ ने कहा था कि बहू ऐसी होनी चाहिए और बेटे तू ऐसी ही बहू लेकर आना। तो फाइनली जो है आरजे अनमोल का वो जो उनकी माँ ने जो विश की थी वो पूरा हो गया। चलिए अब बात करते हैं shahid kapoor, Amrita Rao और Kareena Kapoor की तिकड़ी की। जी हाँ, एक तरफ जब बताएं कि साल 2005 में फिल्म विवाह आई थी तब करीना जो है उस समय उनकी फिल्में बहुत ज़्यादा हिट नहीं रही थी। शाहिद के साथ वो जो भी फिल्में कर रही थी बहुत ज़्यादा चली नहीं थी। तो ऐसे में Kareena Kapoor जो है कहा जाता है कि बहुत इनसिक्योर्ड हो गई थी। उनको ऐसा लगने लगा था कि Amrita Rao और शाहिद के बीच बहुत अच्छी बॉन्डिंग होती जा रही है और कहीं ना कहीं शाहिद का ध्यान जो है मेरे से ज़्यादा Amrita Rao के साथ है, वो फिल्मी पर्दे पर उनके साथ ज़्यादा काम करते हैं। और ख़ुद एक करण जौहर के शो में खुद करीना ने माना था कि शाहिद के पीछे जो है बहुत सारी उनकी को स्टार्स पड़ी हैं और कहीं ना कहीं उन्होंने इशारा दिया था कि Amrita Rao जो है shahid kapoor के पीछे पड़ी हुई हैं। जब शाहिद करीना के ब्रेकअप का जिम्मेदार Amrita Rao को माना गया और मीडिया के लोग जब इस तरह का सवाल करने लगे तो amrita और शाहिद दोनों ने ही इस बात से इनकार किया। यहाँ तक कि जब करीना से शाहिद का ब्रेकअप हुआ तो उनका नाम Amrita Rao के साथ जोड़ा जाने लगा, जबकि shahid kapoor हमेशा से ये कहते रहे कि मैंने और amrita ने Bollywood में एक साथ करियर शुरू किया और मुझे ऐसा लगता है कि हम दोनों के बीच अच्छी बॉन्डिंग थी और हम बस साथ में फिल्म देखने चले जाते थे या कभी हम कुछ खाने पीने साथ में चले जाते थे तो पेपराजी जो है हमारी तस्वीरें खींच लेते थे और फिर हमारा जो है लिंकअप शुरू हो जाता था, जो कि पूरी तरह से गलत है। बहरहाल Amrita Rao की बात करें तो उनकी अगर इक्का दुक्का फिल्में ही हिट रही, इश्क विश्क हिट रही, विवाह हिट रही और उसके बाद वो फिल्म मैं हूं ना में शाहरुख खान के साथ नज़र आई थी।
को इन फिल्मों को छोड़ दे तो उनकी ज़्यादातर फिल्में फ्लॉप रही। Amrita Rao की जो पहली फिल्म थी अब के बरस, जिसमें वो आर्या बब्बर के साथ लॉन्च हुई थी, वो फिल्म भी फ्लॉप हुई रही थी। लेकिन शाहिद के साथ जो उनकी दूसरी फिल्म थी इश्क विश्क, वो चल पड़ी थी और इसी वजह से जो है उनको गर्ल नेक्स्ट डोर का जो है एक टैग मिल गया था। ज़्यादातर फिल्मों में वो सीधी सादी लड़की का किरदार निभाती थी और लंबे समय तक उनका करियर जो है नहीं चल पाया। साल 2019 में Amrita Rao आखिरी बार नजर आई थी बाला साहब ठाकरे की बायोपिक में। उसके बाद से वो फिल्मों में कम ही नजर आती हैं। फिलहाल वो एक बेटे की मां बन चुकी हैं। आरजे अनमोल से उन्होंने शादी की है और देखा जाए तो बहुत ही नॉर्मल लाइफ जी रही हैं, लाइमलाइट से दूर हैं, लेकिन Social Media पर एक्टिव रहती हैं। अपने यूट्यूब चैनल उन्होंने खोल रखा है जहां वो अपने बारे में लोगों को तरह तरह की जानकारियाँ देती हैं। हाल ही में उन्होंने इस बात का खुलासा किया कि जब उनकी शादी हुई थी 2016 में, तो वो शादी उन्होंने सिर्फ डेढ़ लाख में की थी। उन्होंने दादर से अपने लिए तीन हज़ार की साड़ी खरीदी थी, अठारह हज़ार का मंगलसूत्र खरीद खरीद कर उनके हस्बैंड ने उनको दिया था और उनके हस्बैंड ने करीब ढाई हज़ार का कुर्ता पहन लिया था। और इस तरह जो है उन्होंने बहुत ही सिंपल शादी की थी। और फिलहाल Amrita Rao हैप्पीली मैरिड हैं, अपने बेटे की परवरिश में जुटी हैं। Bollywood में फ़िलहाल उनको कुछ इतना काम नहीं मिल रहा, Social Media पर एक्टिव रहती हैं। लेकिन एक समय था जब Bollywood में Amrita Rao का जलवा था। विवाह और इश्क विश्क जैसी फिल्मों ने उनको जो है स्टारडम का एक रास्ता दिखा दिया था। हालांकि बाद के दिनों में वो अपना करियर जो है उस तरह से नहीं ले जा पाई और उन्होंने ये कहा कि कहीं ना कहीं अगर उनका करियर बहुत अच्छे से नहीं चला तो हाल हाल के दिनों में उन्हें एक इंटरव्यू दिया था और ये कहा था कि उनका एक मैनेजर था जो कि उनको जो है सही जानकारी नहीं दिया करता था। बहुत से फिल्म के मेकर्स जो है उनको फिल्मों के लिए अप्रोच करते थे, लेकिन वो उन तक मैसेज नहीं पहुँचाता था। Amrita Rao ने यह भी खुलासा किया था कि उनको फिल्म वांटेड ऑफर हुई थी, लेकिन उनके मैनेजर ने उन तक ये बात नहीं पहुंचाई। उसने झूठ बोल दिया बोनी कपूर को कि amrita अभी बिजी हैं और इस यही वजह है कि सलमान खान के साथ उनको एक फिल्म मिली थी और वो फिल्म जो है आखिरकार आयशा टाकिया को मिल गई।